आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे किशोर बियानी जी ने क्या रिक्वेस्ट की है सेबी को, साथ ही साथ में future consumer लिमिटेड एफसीएल के बारे में बात करेंगे। देखेंगे कि आगे के लिए क्या ये एफएमसीजी का स्टॉक आपको मल्टी मिलियनियर बना सकता है। आइए देखते हैं, पूरा विश्लेषण करेंगे इस खबर का। साथ ही साथ में आपको जो हम सलाह दे रहे हैं शुरू से कि अपने सारे future group के स्टॉक्स को होल्ड करके रखिए, वो सलाह भी देंगे। साथ ही साथ में future consumer को अगर आपको एडिशनल क्वांटिटी खरीदनी है तो ये बहुत अच्छा टाइम है, बहुत अच्छा लेवल है, जिससे आपको बहुत फायदा मिल सकता है आगे आने वाले समय में। जैसा आपको पता ही है, सीसीआई का अप्रूवल आ चुका है। सीसीआई का एक मेजर हर्डल था जो नवंबर में कंप्लीट हो चुका है। उसके बाद हाई कोर्ट का डिसीजन भी आया जिसमें उन्होंने कहा है कि approval authorities will take the decision for merging all the पांच कंपनीज जितनी भी हैं सारी की सारी, उनकी मार्केट कैप हमारी हिसाब से डबल हो जानी चाहिए जब ये रीलिस्टिंग होगी। तो उसके आपको मालूम ही होगा चौबीस हजार करोड़ में रिलायंस एक्वायर कर रहा है उनका रिटेल और होलसेल लॉजिस्टिक वेयरहाउस बिजनेस। पांचों कंपनियां मर्ज होकर एफईएल में एक सिंगल एंटिटी बढ़ जाएंगी। उसका स्वैप रेशियो का वीडियो हमने डाला हुआ है, आप उसको देख सकते हैं। साथ ही साथ में सेबी का जो अप्रूवल है वो थोड़ा सा डिले हो रहा है दोस्तों, क्योंकि सेबी को एक फाइनल अप्रूवल देना है अपनी तरफ से, जिसको वो एसआईएसी का ऑर्डर भी कंसिडर कर सकती है। तो बिकॉज वो अप्रूवल अथॉरिटी है, उसमें सिर्फ रिकमेंडेशन की जा सकती है। तो यहां पर किशोर बियानी जी ने एक लेटर लिखा है, उसके बारे में आपको प्रिंट मीडिया की खबर बताते हैं। Kishore Biyani look for swift approval of Reliance and Future Group deal. जैसा वो आपको बताया कि उन्होंने राइट कर दिया था एक लेटर सेबी को कि जल्दी से इसको अप्रूवल करें, क्योंकि जो पैंडेमिक कोविड की वजह से इन कंपनी का लॉस हुआ है वो किसी के लिए भी बेनिफिशियल नहीं है। इसमें अमेजन सिर्फ एक डिले टैक्टिक कर रहा है, intention of serving business ties with Amazon. Also chairman said there is no intention of serving business ties with Amazon. तो ये भी क्लियर है कि वो आगे बिजनेस के अमेजन के साथ कोई बिजनेस नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि वो बिजनेस फ्रेंडली है ही नहीं। वो उनके पास आठ बार गए किशोर बियानी जी कि हमें मदद कीजिए, ऐसी सिचुएशन हो रही है। उन्होंने सिर्फ पेपर वर्क दिखा दिया कि ऐसे कर सकते हो, ऐसे कर सकते हो, पर दिया कुछ नहीं, ना फंड अरेंज कराए ना लोन अरेंज कराया। इस वजह से किशोर बियानी जी थोड़े से फ्रस्ट्रेटेड है उनकी तरफ से। अब देखिए उन्होंने रेगुलेटर को कहा है कि इस डील को एज सुन एज पॉसिबल कराइए, ताकि जो भी इसके डील से डिपेंडेंट मेंबर्स हैं वो सारे के सारे को फायदा मिले। अब इसमें देखिए सबसे ज्यादा फायदा किसको मिलेगा, कंपनी को, उसके एम्प्लॉयज को, स्टेक होल्डर्स को, और आप और हम जैसे लोग जो उसके शेयर को होल्ड करके रखे हुए हैं। दोस्तों जिस दिन सेबी का अप्रूवल आया, दोस्तों मुझे मालूम है यहां पर थोड़ा सा फ्रस्ट्रेशन हो रहा है काफी व्यूअर्स में, जिस दिन सेबी का अप्रूवल आया दोस्तों उसके बाद ये स्टॉक आपकी पकड़ में नहीं आएगा, कोई इसको नहीं बेचेगा जब तक इसका अचीवमेंट टारगेट ना हो जाए। तो इस बात का ध्यान रखना, पेशेंस पेज वेरी वेल। आपको यहां पर अपना संयम बरतना है और साथ ही साथ विश्वास रखना है कि डील होगी ही और आपका जितना आपने पैसा लगाया है उस हिसाब से आपको रिटर्न भी मिलेगा अकॉर्डिंगली।
इनके अकॉर्डिंगली बियानी जी का स्टेटमेंट है कि the court has already given their view, court ने ऑलरेडी बता दिया है every institute can take their view on the sale. तो यहाँ पर एनएससी को कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, बीएसई को कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, सेबी का ऑब्जेक्शन का अब क्वेश्चन मार्क बनता है कि क्या वो एसआईएसी को कंसिडर करेगी। पर एसआईएसी का ध्यान रखना, वो इंडियन लॉ को नहीं देखेगा। और यहाँ पर तीस हजार डायरेक्ट एम्प्लॉय हैं और उतने ही ऑलमोस्ट इनडायरेक्ट एम्प्लॉय हैं। उन्होंने सीधे सीधे कहा है I am disappointed, what do they want, they want us so many employees to suffer, business to go down, he quoted, he was quoted as saying. तो उनका कहना है कि हमें नहीं मालूम अमेजन क्या चाहते हैं, क्या वो चाहते हैं सारे एम्प्लॉय सफर करें, क्या बिजनेस पूरी तरह से ठप हो जाए। ऐसे नहीं चलता है दोस्तों बिजनेस में काम। अगर आपने पार्टनरशिप की थी अमेजन ने इसके साथ में, तो यहाँ टफ टाइम में उनको हेल्प करनी थी, पर हेल्प कौन कर रहा है? रिलायंस इंडस्ट्रीज हेल्प कर रही है, अमेजन कोई हेल्प नहीं कर रहा है उसको। अमेजन को तो डर लग रहा है अगर future group चलता रहा तो उनको कंपटीशन देंगे वो, इसलिए ये नहीं चाहते कि किसी तरह से future group सर्वाइव करे। उनको चाहता, उनको लगता है कि ये future group अपने नीज पर आ जाए और बिजनेस तितर-बितर हो जाए। रिलायंस ने जियो के बड़े ऑर्डर डाले हुए हैं future group के स्टोर पर, सामान आ चुका है सब स्टोर्स पे, आप अपने आसपास स्टोर पे जाके देखिए, काफी अच्छी चहल पहल दिखेगी। और as per Kishore Biyani statement also जो उन्होंने इकोनॉमिक टाइम्स को दिया है कि सारे के सारे स्टोर की सेल ऑलमोस्ट 60 टू 80% हो चुकी है प्री कोविड लेवल। जब सामान होगा तो लोग जाएँगे और खरीदेंगे, ये एक अच्छी बात है। हमारे हिसाब से future consumer का टारगेट है उन्नीस रुपए के आसपास अगर सिंपल कैलकुलेशन की जाए। ये स्नैक्स एंड बेवरेजेस का कंपनी है और इनके पास बहुत सारे ब्रांड है, अपने खुद के भी ब्रांड है और साथ ही साथ में इन्होंने जॉइंट वेंचर भी किया है। This is one of the largest organised retailer अगर एक बार डील हो जाती है रिलायंस एंड future group की। छत्तीस ब्रांड है future consumer के पास में और उनका वन थर्ड रिवेन्यू जो है वो बाहर के future group की कंपनी से आता है। चार हजार करोड़ का ओवरऑल रिवेन्यू है इनका। मार्जिन थोड़ा कम रहता है, इस बात का ध्यान रखना। दोस्तों अगर वेल्थ क्रिएशन करनी है तो आपको लॉन्ग टर्म के लिए पोर्टफोलियो में रखना पड़ेगा। अस्सी परसेंट इन्वेस्टमेंट आपका लॉन्ग टर्म का होना चाहिए, ट्वेंटी परसेंट आप शॉर्ट टर्म की ट्रेडिंग कर सकते हैं। हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी की active intraday trade service provide करते हैं। अगर आपको ये सर्विस चाहिए तो आप हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं। एट थाउजेंड रुपीज डिस्काउंटेड चार्ज है अभी जनवरी मंथ का। हैंड होल्ड कर कर आपको ट्रेडिंग सिखाएँगे Intraday में कैसे पैसे कमाया जाता है ताकि आपको प्रॉफिटेबल रहे। जब भी आप ट्वेंटी परसेंट से ज्यादा ट्रेडिंग करेंगे तो आपको दोस्तों नुकसान रहेगा। इनके जैसे हमने बताया मल्टीपल बेटर ब्रांड्स हैं जैसे टेरा, सेंसिबल पोर्शन, इनके साथ में इनकी टाई अप है बहुत अच्छी। देखिए आने वाले समय में डिमांड बढ़ती ही रहेगी। क्यों कह रहे हैं future consumer एक बहुत अच्छा स्टॉक है। जैसे जैसे कंपनी आगे कोविड के इंपैक्ट को खत्म करेगी तो प्रोडक्शन बढ़ेगा और साथ ही साथ में डिमांड बढ़ने की वजह से इनकी प्रॉफिट एंड रेवेन्यू भी बढ़ेगा। तो ये अच्छी पोजीशन में है स्टॉक यहाँ पर। अब देखिए future group में और रिलायंस के अंदर जो कॉन्ट्रैक्ट है दोनों चल रहे हैं अच्छी तरह से। जियो मार्ट से ऑर्डर आ रहे हैं future consumer के लिए और फ्यूचर एफबीबी पर स्टोर्स पर सामान बिक रहे हैं। तो ये एक अच्छी पहल है रिलायंस इंडस्ट्रीज की तरफ से कि जब एक फ्रेंड ग्रुप को जरूरत है तो वहां पर उनको सपोर्ट प्रोवाइड कर रहे हैं। We respect that a lot. तो दोनों के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आगे आने वाले समय। Please consult your financial advisor before investing in trading. हमारी सलाह, अगर आपके पास future consumer ऑलरेडी है तो होल्ड कीजिए, और अगर आपके पास नहीं है तो प्लीज गो अहेड, पांच परसेंट का अपना पोर्टफोलियो का future consumer को करंट मार्केट प्राइस पर आप खरीदिए। हाई कोर्ट का डिसीजन जैसे आपको पता ही है, उन्होंने अपनी तरफ से क्लियरेंस दे दिया है। उन्होंने अमेजन को भी कहा है कि आपके पास राइट है कंप्लेन करने के लिए, और उन्होंने future group और रिलायंस की डील को भी आगे बढ़ने के लिए कहा है। तो एक तरह से कह सकते हैं उन्होंने अपनी तरफ से डील को क्लियरेंस दे दिया है। प्रमोटर होल्डिंग यहां पर 38% है, जो कि और भी कम हो जाएगी आगे आने वाले समय में। और साथ में अगर आप देखें इसकी वैल्यूएशन की दृष्टि से तो अंडर वैल्यू वो रेंज है जहां पर कभी स्टॉक आए तो लपक के खरीद लेना दोस्तों, छह रुपए पचास पैसे। फेयर वैल्यू वो रेंज है जहां पर काफी समय घूम सकता है, सात से दस रुपए। और ओवर वैल्यू वो रेंज है जहां पर कभी गया तो हो सकता है वहां से प्रॉफिट बुकिंग शुरू हो जाए चौदह रुपए से चौबीस रुपए के आसपास। तो अगर इसका टेक्निकल एनालिसिस किया जाए, देखिए दोस्तों अभी ये future consumer की अगर हम बात करें, future retail की आपको दिखा रहे हैं पहले, future retail का भाव छिहत्तर रुपए के आसपास चला है। आज थोड़ा सा पॉजिटिव मोमेंटम था शुरू में, पर उसके बाद वो गिरा और नीचे फिर ऊपर गया। यही चीज अगर future consumer को देखें तो future consumer ने भी प्रीटी मच सेम पैटर्न दिखाया, एक पॉजिटिव नोट खुला, नीचे गया, फिर वहां से जाकर बंद हुआ है आठ रुपए बीस पैसे के आसपास अभी चल रहा है ये स्टॉक। बुलिंजर बैंड ने काफी अच्छा कंसोलिडेशन कर लिया है इतनी देर में, अब यहां से ऊपर आने के समय में ये काफी तेजी का रुख रख सकता है। एक लास्ट आपको दिखाएंगे future consumer का, अगर आप एलिगेटर इंडिकेटर को फॉलो करते हैं तो आज इसने अटेम्प्ट किया था ब्लू लेवल लाइन को जाने के लिए, पर वहां से फिर नीचे गिर गया है। यहां से जब जैसे ही ऊपर चलेगा तो ये मोमेंटम पॉजिटिव हो जाएगा इसका, और दस रुपए जो इसका प्रीवियस हाई है उस तक पहुंचने की कोशिश करेगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिएगा। हमारे हिसाब से इसका टारगेट बीस से बाईस रुपए का है फरवरी 2021 तक, फरवरी एंड 2021 तक इसका रेंज बीस से बाईस रुपए हो जाना चाहिए। अपना समय देने के लिए धन्यवाद। चार वीडियो प्रस्तुत हैं। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।